Bajre ki tikki बनाने के लिए मैंने लिया है ये 250 ग्राम Bajre Ka Aata और 125 ग्राम गुड़ और आधा कटोरी तिल और थोड़ा सा Elaichi Powder. और अब चलिए शुरू करते हैं। अब मैं ले लेती हूँ एक फ्राई पैन, इसमें मैं डाल दूंगी ये गुड़ और इसमें मैं डाल दूंगी 1 कप पानी। और इसे हमें बस इसको पिघलाना है, गुड़ को चाशनी नहीं बनानी, सिर्फ पिघलाना है। तो मैं इसे पिघला लेती हूँ पहले। ये देखिए इस तरह से हमारा गुड़ पूरा पिघल गया है और बस इतना ही हमें करना है, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। अब हम इसे छान लेते हैं, क्योंकि कभी कभी क्या रहता है ना, गुड़ में भी कुछ वो रहते हैं, रेसे से रहते हैं, ये जो गन्ने का वो आ जाता है थोड़ा सा पीस, तो वो इसलिए छानना ज़रूरी है। तो मैं एक बाउल ले लेती हूँ, इसमें एक छलनी रख के इसे छान लेती हूँ। और ये देखिए इसमें थोड़े थोड़े आपको लग रहा होगा ना रेसे से, तो इसलिए छान जरूर लें इस कभी भी। गुड़ वैसे देखने में साफ लगता है पर फिर भी थोड़ा बहुत ना रहा है, इसलिए छानना ज़रूरी है। और अब हम इसे नॉर्मल थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। मैंने आटे को एक बड़े बर्तन में कर लिया है, इसमें मैं डाल दूंगी ये तिल, Elaichi Powder और 2 चम्मच कोई भी, या तो देसी घी डाल सकते हैं या कोई भी ऑयल जो आप पसंद करते हैं। सिर्फ मस्टर्ड ऑयल नहीं डालना है इसमें, क्योंकि उसमें थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर रहता है, तो उसकी वजह से उसे नहीं डालें। और अब हम हाथ की मदद से थोड़ा सा इसे मिक्स कर लेते हैं इस तरह से, जिससे कि ये ऑयल भी अच्छे से मिक्स हो जाए और तिल भी आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए इस तरह से। अब हम थोड़ा थोड़ा करके ये जो हमने सिरप सा बना के तैयार करा है, इसे डाल के एक टाइट डो तैयार कर लेंगे इसका। और हम थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे इसमें, क्योंकि एक साथ डाल लेंगे तो पता चला कि ज़्यादा पड़ जाए, फिर ये सॉफ्ट हो जाएगा, तो उतनी अच्छी हमारी ये tikki तैयार नहीं होंगी। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके डालें इसे। और ये जितने भी लोग यूपी में होंगे उनको इसका पता होगा कि हमेशा इन दिनों में ज़रूर बनती है bajre ki tikki, और अच्छी भी लगती है। आप एक बार बना लें, इन्हें बहुत दिन तक खा सकते हैं आप। और जितने बच्चे बाजरे का आटा नहीं खाते हैं या कुछ लोग बड़े भी नहीं खाते, इस तरह से बनाते हैं ना तो सब लोग बहुत पसंद करते हैं। और वैसे भी बाजरे का ठंड में बहुत फ़ायदेमंद रहता है bajra हमारे लिए। तो इसी तरह से थोड़ा थोड़ा डाल के एक टाइट डो तैयार कर लेते हैं इसका। ये देखिए इस तरह का टाइट डो तैयार हो गया है। अब हम हाथों पे लगा लेंगे थोड़ा सा ऑयल या घी और इसमें से छोटी छोटी जितनी पूड़ी बनाते हैं ना उतना उतना पीस लेंगे ऐसे, और ये आराम से बन जाते हैं। और अगर आपको इस तरह से बनाने में tikki पर प्रॉब्लम हो तो आप पॉलीथीन का भी यूज कर सकते हैं, पर वैसे ऐसे ना बहुत आसानी से बनती हैं और अच्छी भी बनती हैं।
मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट। अब यहाँ पे रख के ना और इस तरह से थोड़ा सा दबा देंगे तो ये बहुत आसानी से बन जाएंगी। और इन्हें डायरेक्ट ही हम ऑयल में डालते चले जाएंगे। अब मैंने मीडियम हॉट ऑयल रखा है, मतलब मीडियम आंच पे हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो हम एक एक बनाएंगे और इस तरह से डालते चले जाएंगे। ज़्यादा तेज़ आंच भी मत रखिएगा, नहीं तो वो क्या है ऊपर से तो गोल्डन हो जाएंगी पर अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो मैं इसी तरह से सब बना बना के तैयार कर लेती हूँ। और अब हम धीरे धीरे इस तरह से एक चम्मच की मदद से इन्हें पलट देंगे, जितनी थोड़ी थोड़ी सिकती रहेंगी और बाकी जो जगह बचेगी उसमें और डाल देंगे। और ये बहुत आसानी से बन जाती है, बहुत जल्दी। और जैसे आज हमारे यहाँ सकट है तो सकट पे हमारे यहाँ हम लोग ज़रूर बनाते हैं, तो मैंने सोचा मैं घर में बना रही थी तो आपके साथ भी शेयर करूँ, आपको भी बहुत अच्छी लगेंगी। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है सब पे। और अगर आप परफेक्ट नाप से इसी से बनाएंगे ना तो आपकी ये बिल्कुल भी tikki ख़राब भी नहीं होंगी और ना फटेंगी। अब मैं आपको पास से दिखाती हूँ कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। ये देखिए कलर भी कितना अच्छा आया और बिल्कुल परफेक्ट बनी है। अब इसी तरह से जितनी गोल्डन होती जाए उतनी निकालते चले जाएंगे। अब हमारी bajre ki tikki या बाजरे की मीठी पूड़ी बनके तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी तरह की एक नई रेसिपी के साथ।